नमस्कार, आप देख रहे हैं news 24, आपके साथ मैं हूं रवि ठाकुर। बड़ी खबर से शुरुआत करते हैं। Tamil Nadu के समुद्री तट के करीब पहुंचा है चक्रवात। मिचौंग चक्रवात को लेकर Tamil Nadu में हाई अलर्ट है। Tamil Nadu के कई हिस्सों में भारी बारिश भी हो रही है। भारी बारिश के चलते सड़कों और रेल ट्रैक पे जलभराव, 90 से 110 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा चलने का अनुमान जताया जा रहा है। छह तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर, इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि इस तूफान की वजह से समुद्री तटीय इलाकों में या जो प्रदेश आंध्र प्रदेश और Tamil Nadu दो ऐसे राज्य हैं जिस पर इस तूफान मिचौंग का सबसे ज़्यादा असर देखने को मिल रहा है। थोड़ी ही देर बाद ये मिचौंग तूफान समुद्री तट से टकराएगा, उसके बाद क्या हालात होंगे ये देखने वाली बात होगी। अभी जो परिस्थितियां बनी हुई हैं, जगह-जगह बारिश हो रही है, भारी बारिश की वजह से, तेज़ हवाओं की वजह से आम जनजीवन पूरी तरह से अस्त व्यस्त हो गया है। इन तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि सड़कों पर कई जगह गाड़ियां पूरी तरह से डूबी हुई नजर आ रही हैं और कई जगह पे तो गाड़ियां तैरती हुई भी नजर आ रही हैं। दूसरी तस्वीर में आप देख सकते हैं कि सड़क पर जगह-जगह पेड़ उखड़े हुए हैं क्योंकि हवा की रफ्तार बहुत ज़्यादा है। अभी जो आशंका जताई गई है उसके मुताबिक 90 से 110 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं चलेंगी जब ये तूफान अपने पूरे प्रचंड रूप में होगा। दूसरी तरफ रेलवे यातायात और हवाई यातायात, इस पर सबसे ज़्यादा असर इस तूफान का पड़ा हुआ है। रेल, कई रेल को, अ, रेल ट्रैक जो हैं वो बाधित हुए हैं, कई ट्रेन को कैंसिल कर दिया गया है, कई फ्लाइट जो हैं वो रोक दी गई हैं, कैंसिल कर दी गई हैं। समुद्री तट पर हाई अलर्ट की बड़ी खबर आपको बता दें, Tamil Nadu के समुद्री तट के करीब पहुंचा है चक्रवात। मिचौंग चक्रवात को लेकर Tamil Nadu में हाई अलर्ट घोषित कर दिया गया है। Tamil Nadu के कई हिस्सों में भारी बारिश हो रही है। भारी बारिश से सड़कों और रेल ट्रैक पे जल भराव की समस्या भी हुई है। 90 से 110 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलने का अनुमान है। तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। आंध्र प्रदेश, Tamil Nadu ये वो राज्य हैं जहां पर इस तूफान का सबसे ज्यादा असर देखने को मिला है और किस तरह से अभी हालात वहां पे हुए हैं इस तूफान के टकराने से पहले या जहां जहां इसका असर देखने को मिला है, आप साफ तौर से देख सकते हैं कि भारी बारिश हो रही है, सड़कों पर, अ, जल जमाव की समस्या जगह-जगह देखने को मिल रही है। कई बसें, गाड़ियां जो सड़कों पे खड़ी हुई थी वो पानी में पूरी तरह से डूबी हुई नजर आ रही हैं। रेल ट्रैक जो है वो बाधित हुआ है, कई फ्लाइट को कैंसिल करना पड़ा है, सैकड़ों पेड़ सड़कों पे गिरे हुए नजर आ रहे हैं।